नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं Z10 News और मैं हूं आपके साथ स्वर्णिम कसाना। आइए नजर डालते हैं आज की उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों पर। सबसे पहले विधायक इरफान सोलंकी पर आज फैसला। कानपुर से बड़ी खबर है, समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी पर प्लॉट आगजनी के मामले में एमपीएमएलए कोर्ट आज अहम फैसला सुना सकती है। इस फैसले से विधायक के भविष्य तय होगा। पुलिस ने कोर्ट परिसर में चप्पे चप्पे पर फोर्स तैनात कर दी है और हर आने जाने वाले पर नजर रख रही है। थोड़ी देर में विधायक इरफान सोलंकी भी कोर्ट पहुंचे हैं। इस मामले में बारह आरोपी हैं, जिनमें से विधायक, उनके भाई और पांच अन्य लोगों पर आज फैसला आ सकता है। पुलिस द्वारा विधायक को पुलिस लाइन में रखा गया था, जिससे वे काफी नाराज हैं। उन्होंने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा, क्या पुलिस कमिश्नर मेरा भी एनकाउंटर कराना चाहते हैं? मेरी न्यायालय में पेशी होनी थी, मुझे पुलिस लाइन में क्यों रखा गया? विधायक इरफान सोलंकी पुलिस लाइन से ले जाने के बाद काफी नाराज नजर आए और पुलिस पर जानवर होने का आरोप लगाते हुए दिखे। प्रेम प्रसंग में युवक को तालिबानी सजा, गटर का पानी पिलाया। मुरादाबाद जिले में एक बेहद ही इंसानियत को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है। एक युवक को बंधक बनाकर तालिबानी सजा दी गई है। मामला मुरादाबाद के पकबाड़ा थाना इलाके का है। मामला प्रेम प्रसंग को लेकर है, जहां पर एक युवक को बंधक बनाकर मारपीट की गई, साथ ही चप्पलों का हार उसके गले में डालकर युवक को घुमाया गया। जब उससे भी नहीं मन भरा तो आरोपियों द्वारा युवक को टॉयलेट का पानी पिलाया गया। इस पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। जब ये पूरा मामला पुलिस तक पहुंचा तो पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर तीनों आरोपियों को जेल भेज दिया। इस शर्मसार घटना पर पीड़ित के परिजनों ने क्या कहा, ये सुनते हैं।
मामला क्या है सर जी, शनिवार के दिन दोपहर एक बजे के समय पे मेरे लड़के को फ़ोन किया। हमारे एक कन्नौर के रिश्तेदार भी लगते हैं और उनको फ़ोन करने पर लड़के को बुलाकर और जहाँ तक बुलाया तो फ़ोन पर चला गया, उसके आगे उसको ज़बरदस्ती उठा कर ले गए। उठा कर लेने के बाद सर हमें कोई पता नहीं कि कहाँ ले गए, क्या करा उनका। रात को तकरीबन दस बजे के समय पे फ़ोन आया, हमारे दामाद रहते हैं उनका कि अमन कहाँ पर है? बोले सर अमन तो बाहर गया था पर अभी आया ही नहीं है। बोले नहीं, वो कन्नौर के जो लोग हैं उसको बहुत बुरी तरह दुर्दशा बना रहे हैं, हमने उसको वीडियो देखा है, आप उसको बताओ कहाँ है।
इसी के साथ एसपी सिटी अखिलेश भदौरिया का बयान सुनिए।
कि एक थाना सिविल लाइंस पर एक अभियोग पंजीकृत हुआ है, जिसके संबंध में एक प्रकरण सोशल मीडिया के माध्यम से संज्ञान में आया था, जिसमें एक वीडियो में एक लड़के के साथ में कुछ लोग अभद्र व्यवहार कर रहे थे, उसके संग इंडिसेंट बिहेवियर हुआ था। और ये लड़का अगवानपुर थाना क्षेत्र का रहने वाला था और अपने किसी रिश्तेदारी में थाना पाकबड़ा क्षेत्र में आया था। जो रिश्तेदार थे उनका इसके ऊपर आरोप था कि उनकी किसी बच्चे के साथ इसने गलत हरकत की थी, उसी को लेके वो लोग इस लड़के के संग मारपीट और अन्य व्यवहार कर रहे थे।
अगली बड़ी खबर, डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का मुरादाबाद दौरा। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का आज मुरादाबाद दौरा है। भाजपा का बूथ अध्यक्ष सम्मेलन में करेंगे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य शिरकत। दोपहर एक बजे पहुँचेंगे कार्यक्रम में शामिल होने को। मुरादाबाद नगर विधानसभा के बूथ अध्यक्ष को देंगे लोकसभा चुनाव में जीत का मंत्र। दिल्ली रोड के राही होटल में डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का कार्यक्रम। एक बड़ी खबर आ रही है देवरिया से, जहाँ नमकीन फैक्ट्री मैनेजर को चाकू मारकर लूट, अस्पताल में भर्ती। देवरिया में नमकीन फैक्ट्री के मैनेजर को चाकू मारकर लाखों रुपए की लूट वारदात हुई है। बाइक सवार बदमाशों ने घटना को दिया अंजाम। मैनेजर की हालत गंभीर है और वह अस्पताल में भर्ती है। वह देवरिया से पैसा कलेक्शन पर मैजिक गाड़ी से गोरखपुर जा रहे थे। मैनेजर का नाम है गुलशन। इस घटना के बाद एसपी संकल्प शर्मा में फोर्स घटनास्थल पर पहुँचे हैं और मामले की जाँच पड़ताल में जुटे हैं। ये घटना गौरी बाजार थाना क्षेत्र के खरो मजना नाले के पास हुई थी। इसी पर एसपी संकल्प शर्मा ने क्या जानकारी दी वो सुनिए।
ये देवरिया जनपद में गौरी बाजार थाना क्षेत्र की घटना है, जहाँ खरो बॉर्डर के निकट एक कंपनी के सेल्समैन को रोककर दो अज्ञात बदमाशों द्वारा उनका बैग छीन लिया गया, जिसमें दो लाख रुपए बताए गए हैं। पुलिस इस घटना पर तुरंत मौके पर पहुँची और जो कंप्लेनेंट है उन्हें हॉस्पिटल पहुँचाया गया, उनकी हालत स्थिर है।
और आज की आखिरी बड़ी खबर, अज्ञात कारणों से लगी आग, छह मवेशी झुलसे, तीन की मौत। बहराइच के मोतीपुर थाना क्षेत्र के ग्राम जोगनिया में अज्ञात कारणों से लगी आग में तीन मवेशियों की जलकर मौत हो गई, जबकि तीन अन्य झुलस गए। आग जोगनिया निवासी भोला और बेचन के जानवरों के हाथे में लगी। सूचना मिलने पर एसडीएम संजय कुमार, तहसीलदार अंबिका चौधरी, राजस्व निरीक्षक अशोक कुमार श्रीवास्तव और पुलिस मौके पर पहुँचे। राजस्व कर्मियों को राहत सामग्री देने का निर्देश दिया गया। पशु चिकित्सक डॉक्टर जयप्रकाश वर्मा ने मौके पर पहुंचकर जले हुए पशुओं का उपचार किया। एसडीएम ने बताया कि मौके पर कोई जनहानि नहीं हुई है। राजस्व कर्मियों द्वारा नुकसान का आकलन करके पशु स्वामियों को अनुदान दिया जाएगा। बहराइच से हमारे संवाददाता विनय कुमार पांडे की रिपोर्ट। फिलहाल के लिए ये थी कुछ उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरें। ऐसी और खबरों के लिए बने रहे Z10 News के साथ। धन्यवाद।